Hello friends, welcome to the Pupils Academy. दोस्तों, अधिगम का अर्थ शायद आप लोगों को पता होगा, लेकिन शायद आप लोग इसके सरल, सर्वमान्य एवं सैद्धांतिक डेफिनेशन से परिचित नहीं होंगे। तो आइए इसी को समझने का प्रयास करते हैं। अधिगम शब्द अंग्रेजी शब्द लर्निंग का हिंदी रूपांतरण है, जिसका अर्थ होता है सीखना। हर एक व्यक्ति बचपन से ही अपने जीवन में कुछ ना कुछ सीखता ही रहता है। इस सीखने की प्रक्रिया में कुछ चीज़ों को वह अनुकरण द्वारा सीखता है, कुछ चीज़ों को वह वातावरण द्वारा तथा कुछ चीज़ों को वह व्यवहार के द्वारा सीखता है। यानी यहाँ कहने का मतलब इतना है कि उसके सराउंडिंग में या आसपास में जो भी चीज़ें हो रही होती हैं वह उन सभी से सीखता है और सीखने की इसी सतत प्रक्रिया को अधिगम कहते हैं। अतः अगर हम एक फाइनल कंक्लूजन की बात करें तो हम कह सकते हैं कि अधिगम एक सतत एवं जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। यानी अगर हम एक बच्चे का उदाहरण लें तो जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी आवश्यकताओं का दायरा बढ़ने लगता है, यानी जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। तो अगर हम एक बच्चे का उदाहरण लें तो जन्म के पश्चात ही उसकी आवश्यकताओं का दायरा बढ़ने लगता है। जैसे उसको भूख लगती है, प्यास लगती है, तो बच्चा उसी के हिसाब से रिएक्ट करता है। जैसे चिल्लाना, रोना, तो उसको चिल्लाने से जो है या रोने से उसको भोजन मिल जाता है, पानी मिल जाता है, तो वह चीज़ें सीखता है कि ये चीज़ें करने से मुझे यह चीज़ मिल जाएगी। तो इस तरह से हम अधिगम को डिफाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। Thank you.